अस्सलामुअलैकुम friends, welcome back to my channel Akash E Rickshaw Tech. तो फ्रेंड, आज इस video में आप लोगों को dikhaunga अगर आपका मोटर में अगर ऐसा कोई साउंड रहेगा तो इसको कैसे ठीक करना होता है और इसके अंदर जो बियरिंग ख़राब होता है और इस बियरिंग को कैसे चेंज करना होता है, तो Full details इस video में होगा। तो इस video को पूरा एंड तक देखिए और आप लोग अगर इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में जो ऑल नोटिफिकेशन का ऑप्शन है उसको प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए। तो फ्रेंड, पहले इसका तो मोटर को पहले हम पहले ही खोल लिए थे। तो देखिए इसके अंदर तो बहुत कचरा जमा हुआ है, थोड़ा ऑयल भी था, तो इसको भी साफ़ करेंगे और मोटर का जो बियरिंग है, बियरिंग ख़राब हुआ है, उस बियरिंग को भी चेंज करेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, मोटर बियरिंग का हालत बहुत ही ख़राब था, इसलिए इसका जो एक मैग्नेट है, मैग्नेट भी ऊपर आ गया। तो आपका अगर मोटर में ऐसा गंदा साउंड रहेगा तो पहले इसको ठीक करिए। अगर आप इसको ठीक नहीं करिएगा तो आपका बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकता है आपका मोटर में। तो देखिए साउंड कैसा है। तो मैग्नेट के नीचे में जो वाला बियरिंग है, इस बियरिंग को ही चेंज करना होगा। ज़्यादातर ये बियरिंग ही ज़्यादा ख़राब होता है। तो देखिए मोटर का बियरिंग में कितना प्ले है। तो फ्रेंड, मोटर के अंदर जो ऑयल जमा हुआ है उसको पेट्रोल से पहले साफ़ कर लेंगे। तो फ्रेंड, ये वाला जो मैग्नेट है, ये मैग्नेट बहुत प्रेशर में रहता है, तो इसको खोलने के लिए आपको ये बड़ा पुलर चाहिए। ये पुलर से ही आपको खोलना पड़ेगा। खोलने से बहुत आसान होता है। बहुत टाइम क्या होता है, इसके ऊपर हथौड़ी मार के खोलना होता है, लेकिन हथौड़ी मारने से क्या होता है, आपका शेफ्ट ख़राब हो सकता है, मैग्नेट भी ख़राब हो सकता है। तो आपके पास अगर ये वाला पुलर रहेगा तो आपका काम करने में बहुत ही आसानी होगा। तो देखिए बहुत ईजी से ये खोल रहा है।
तो फ्रेंड मोटर का प्लेट में ये वाला जो बियरिंग लगता है आपका, ये बियरिंग का नंबर है आपका 6203। ये वाला बियरिंग को पहले बैठा लीजिए। और फ्रेंड और एक बात, और ये मैग्नेट खोलने से पहले मैग्नेट के ऊपर जो शेफ्ट का जो जगह है उसको आपको मेज़र कर लेना होगा, या एक स्केल से या कुछ चीज़ से आपको इसको लेंथ को मेज़र कर लेना होगा कि कितना मेज़रमेंट है इसमें। तो इसके बाद ही मैग्नेट को खोलना होता है। तो देखिए मेरे पास ये वाला हैंडमेड टूल है, ये हाइड्रोलिक लेके इसको ही हम बैठाते हैं, तो ये बैठाने में बहुत आसानी होता है।
আছে
तो फ्रेंड देख रहे हैं आप, बहुत इजी से ये वाला जो मैग्नेट है, मैग्नेट बैठ रहा है और इसका कोई शेफ्ट चेंज कर नहीं रहे, ठीक है, इसका शेफ्ट अच्छा था। तो फ्रेंड देखिए अभी पूरा स्मूथ साउंड हो गया और इसका जो सेंसर था, सेंसर भी सही था, इसलिए सेंसर को भी चेंज नहीं किया। और फ्रेंड जो कॉयल को पेट्रोल से साफ़ किए थे, तो इस कॉयल को पहले 200 वाट बल्ब से उसको सुखा भी लिए, उसके बाद ही इसको फिटिंग कर रहे हैं। और इसका ऊपर वाला जो प्लेट में जो आपका बियरिंग रहता है 6201 का, वो बियरिंग भी सही था, इसलिए इसको चेंज नहीं किया।
तो फ्रेंड देखिए मोटर में और कोई साउंड नहीं है, एकदम स्मूथ साउंड आ गया। तो एक ही बियरिंग में प्रॉब्लम था इसलिए ऐसा साउंड आ रहा था। तो फ्रेंड्स I hope आपको ये वीडियो पसंद आया, और आप अगर इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए, और इस वीडियो को अगर पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए।
पिकअप दे,
तो फ्रेंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
पिकअप दे,
अस्सलाम वालेकुम।
ছেড়ে দে।